भारत के युवा शोधार्थियों को आपने योगाभ्यास के साथ साथ Viksit Bharat की संकल्पना को ये कैसे मूर्त रूप प्रदान करेंगे, ये दृष्टि आपने दी है, यहाँ आकर आपको कैसा लगा?
एसजीटी यूनिवर्सिटी ने जो इनिशिएटिव लिया है और Viksit Bharat के संकल्प को लेकर के भारतीय शिक्षण मंडल ने ये जो एक विराट आयोजन किया है युवाओं का, दुनिया का सबसे युवा देश भारत है और वह खाली देह से ही युवा नहीं है, वो विचारों से, संस्कारों से, अपनी समृद्ध संस्कृति से, अपनी समृद्ध विरासत से भी युवा है और उसके भीतर आत्मनिर्माण से समाज निर्माण, राष्ट्र निर्माण और युग निर्माण का बहुत बड़ा संकल्प है। तो ये एक बहुत बड़ा एक राष्ट्र यज्ञ है। यह एक ऐतिहासिक और एक कालजयी कार्य है भारतीय शिक्षण मंडल द्वारा यहाँ पर निष्पादित हुआ है। मैं इसके लिए भारतीय शिक्षण मंडल के तमाम उन कर्मयोगी योद्धाओं को प्रणाम करता हूँ कि जो Viksit Bharat के स्वप्न को चरितार्थ करने के लिए युवाओं को प्रेरणा दे रहे हैं। एक एक युवा कितने बड़े बड़े सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और वैश्विक साम्राज्य स्थापित कर सकता है, उनमें अपार सामर्थ्य है। वो अपने सामर्थ्य को जाने, जगाएं और उपयोग में लाएं तो निश्चित रूप से भारत विकसित बनेगा। हम आत्मगौरव के साथ जी सकेंगे और पूरे गौरव के साथ, जैसे अतीत में हमने एतद्देश प्रसूतस्य सकाशात् जन्मनः स्वम स्वम चरित्रम शिक्षण पृथिव्याम सर्वमानवा का उद्घोष किया था, वैसे ही पूरी दुनिया के लिए भारत एक नव प्रतिमान बनेगा।
ये शोध से बोध के साथ योग का समन्वय करते हुए आपको कैसा लगा?
रिसर्च टू रियलाइजेशन, शोध से बोध की जो पूरी यात्रा है वो योग से इसलिए शुरू होती है क्योंकि योग हमारी फाउंडेशन है। सनातन धर्म हिंदुत्व का जो आधारभूत तत्व है वो योग है और योग पर ही कर्म योग के सोपान चढ़ेंगे और हम उपयोगी बनेंगे और इस संसार के लिए कुछ बड़ा कर पाएंगे।